Congress विधायक और दलित नेता Jignesh Mevani Gujarat में दूसरे चरण के चुनाव प्रचार में जोर शोर से जुटे हैं। Jignesh की माने तो Gujarat में मौन लहर है। मेवानी ने कहा कि इस बार राज्य की सत्ता से बीजेपी बेदखल होगी। मेवानी ने दावा किया है कि राज्य में एक सौ बयासी सीटों में से Congress 120 सीट जीतेगी। और क्या कुछ कहा है Jignesh Mevani ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Gujarat में आज पहले चरण के लिए नवासी सीटों पर वोट डाले गए। इसी बीच सभी राजनीतिक दल दूसरे चरण के चुनाव प्रचार में भी जुटे नजर आए। Congress विधायक Jignesh Mevani भी अपने इलाके में लगातार लोगों के बीच जाकर Congress के लिए वोट मांग रहे हैं। सभी पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत इस चुनाव में झोंक दी है। बीजेपी ने कई बड़े नेताओं के टिकट भी काटे हैं, जो बीजेपी के दर्द में इजाफा कर रहे हैं। दूसरे चरण में वडगाम सुरक्षित सीट पर मतदान होगा और इस सीट से Congress के टिकट पर Jignesh Mevani मैदान में हैं। इस विधानसभा सीट पर 5 दिसंबर को वोट पड़ेंगे। बीजेपी ने इस विधानसभा सीट से मणिभाई बाघेला को अपना उम्मीदवार बनाया है। Jignesh Mevani इस सीट से मौजूदा विधायक भी हैं। इकतालीस साल के Jignesh Mevani बडगाम सीट से दूसरी बार जीत के लिए जोर लगा रहे हैं। चुनाव प्रचार के दौरान मेवानी हर रोज करीब 10 गांव का दौरा कर रहे हैं। पिछली बार 2017 के विधानसभा चुनाव में वो Congress के समर्थन से निर्दलीय विधायक निर्वाचित हुए थे। चुनाव प्रचार के दौरान एक इंटरव्यू में Jignesh ने कहा कि Gujarat में इस बार मौन लहर है और ये लहर बीजेपी के खिलाफ है। Gujarat के लोगों ने अपना मन बना लिया है कि अब बहुत हो चुका। उन्होंने कहा कि Gujarat चुनाव देश को एक नई दिशा देगा। उन्होंने कहा कि उनका अनुमान है कि Congress चुनाव में 120 सीट पर जीत दर्ज करेगी और Gujarat के नवनिर्माण की आधारशिला रखेगी। मेवानी ने आगे कहा कि बदलाव जरूरी है। बीजेपी चुनाव में हिंदुत्व सहित भावनात्मक मुद्दे उठा रही है, लेकिन ये काम नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि लोगों ने मोदी जी को बड़े स्नेह के साथ दो बार चुना, लेकिन अब तक बेरोजगारी कम नहीं हुई है, महंगाई नहीं रुकी है। उन्होंने कहा कि लोग एक ऐसी सरकार देख रहे हैं जो अपने खिलाफ आवाज उठाने वालों को निशाना बना रही है और अब लोग समझ गए हैं कि ये निरंकुश सरकार है। अब Jignesh ने Congress को लेकर बड़ी बात कह दी है। अब जनता किसे Gujarat की सत्ता की चाबी सौंपती है, ये 8 दिसंबर को पता चल जाएगा। db live ki report.